हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DS math tutorial Raiyatunda में। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह मैथ की प्रश्नावली नंबर तीन आव्यूह है, जिसे बोलते हैं matrices यानी matrix. तो आज हम पढ़ेंगे आव्यूह की परिभाषा, आव्यूह के कितने प्रकार होते हैं और आव्यूह की कोटि क्या होती है। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक आव्यूह है। तो यहाँ पर आव्यूह है, तो सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे आव्यूह की परिभाषा। तो सबसे पहले तो पढ़ेंगे कि आव्यूह की परिभाषा क्या होती है, आव्यूह होता क्या है। तो आव्यूह होता है कि संख्याओं या अवयवों का एक आयताकार क्रम विन्यास ही आव्यूह कहलाता है। तो आव्यूह की परिभाषा होती है कि संख्याओं या अवयवों का एक आयताकार क्रम विन्यास ही आव्यूह कहलाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे कि कि अवयवों अवयवों या संख्याओं संख्याओं का आयताकार क्रम विन्यास ही आव्यूह कहलाता है, आव्यूह कहलाता है। कि आव्यूह को हमेशा अंग्रेजी वर्णमाला अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षर यानी कैपिटल लेटर से दर्शाया जाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे तथा आव्यूह को हमेशा तथा आव्यूह को हमेशा अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से दर्शाया जाता है, दर्शाया जाता है। तो अब इसको समझते हैं कि आव्यूह है संख्याओं या अवयवों का एक आयताकार क्रम विन्यास होता है। तो और अगली बात है वो इम्पोर्टेंट है कि आव्यूह को हमेशा अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से दर्शाया जाता है। तो हम मान लेते हैं कि एक आव्यूह है जिसको नाम दे देते हैं कैपिटल ए। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि एक आव्यूह है जिसको नाम दे देते हैं हम कैपिटल ए। तो इस प्रकार ए आव्यूह है और परिभाषा क्या है कि अवयवों या संख्याओं का एक आयताकार क्रम विन्यास होता है। तो यहाँ पर ए आव्यूह होगा हमारा। यहाँ पर मान लेते हैं कि जैसे दो छः तीन पाँच, तो इस प्रकार मान लेते हैं ये संख्याएं हैं। तो ये हमारा एक आव्यूह है। यहाँ पर और भी संख्याएं मान सकते हैं, जैसे यहाँ पर मान सकते हैं सात मान सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी मान सकते हैं, जैसे ग्यारह मान लेते हैं। तो ये हमारा एक आव्यूह है। तो ये हमारा एक आव्यूह है।
और आव्यूह के अंदर जो ये खड़ी रेखाएं होती है, जो खड़ी संख्याएं होती है, इन्हें बोलते हैं आव्यूह की स्तंभ। तो ये होते हैं आव्यूह के स्तंभ, आव्यूह है के स्तंभ। तो इस प्रकार जो खड़ी रेखाएं होती है वो होती है आव्यूह के स्तंभ। और जो इस प्रकार आड़ी रेखाएं होती है जैसे दो छः सात तीन पाँच ग्यारह, तो ये होती है आव्यूह की पंक्तियाँ। इन्हें बोलते हैं आव्यूह है की पंक्तियाँ, जिन्हें सामान्यतः एम से दर्शाते हैं और इन्हें सामान्यतः एन से दर्शाते हैं। तो इस प्रकार जो इस प्रकार खड़ी रेखाएं होती है, खड़ी संख्याएं होती है, उन्हें बोलते हैं आव्यूह की स्तंभ, और जो आड़ी संख्याएं होती है उन्हें बोलते हैं आव्यूह की पंक्तियां। और ये होता है हमारा आव्यूह है। तो अब देखते हैं कि आव्यूह की संख्याएं या अवयव क्या होते हैं। तो जो आव्यूह के अंदर, इस आव्यूह के अंदर जो संख्याएं होती है इन्हें बोलते हैं आव्यूह के अवयव या संख्याएं, या इन्हें बोलते हैं आव्यूह की प्रविष्टियां। तो जो ये संख्याएं होती है इन्हें बोलते हैं आव्यूह के अवयव, इन्हें बोलते हैं अवयव या आव्यूह की प्रविष्टियां। तो इस प्रकार ये था हमारा टॉपिक आव्यूह है, आव्यूह क्या है, आव्यूह की परिभाषा क्या है, आव्यूह के अवयव या प्रविष्टियां क्या है। तो जो आव्यूह के अंदर जो अवयव होते हैं, जो संख्याएं होती है, उन्हें बोलते हैं आव्यूह के अवयव या आव्यूह की प्रविष्टियां। अब आता है हमारा टॉपिक आव्यूह की कोटि। तो यहाँ पर आव्यूह की कोटि क्या होती है कि आव्यूह की जो पंक्तियां होती है उन्हें हम सामान्यतः मानते हैं एम, और जो आव्यूह के स्तंभ होते हैं उन्हें मानते हैं सामान्यतः एन। तो, तो पंक्तियों और स्तंभों का जो गुणा होता है उसे बोलते हैं आव्यूह की कोटि। तो यहाँ पर लिखेंगे आव्यूह है की कोटि। तो कोटि क्या होती है? कोटि होती है हमारी पंक्तियों, जिसे हम सामान्यतः मानते हैं एम, तथा स्तंभों, जिन्हें हम मानते हैं एन, का गुणा। तो पंक्तियों और स्तंभों का गुणा ही होती है हमारी कोटि। अब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि एक आव्यूह है हमारे पास ए, हम मान लेते हैं कि एक आव्यूह है ए जिसके अंदर पंक्तियों की संख्या है एम और स्तंभों की संख्या है एन, और यहाँ पर अवयव मान लेते हैं एक बार से स्मॉल ए। तो यहाँ पर ये हमारा स्मॉल ए अवयव, ये कौन सा अवयव है? तो इसमें पंक्ति हमारी पहली और स्तंभ है हमारा पहला, तो पहली पंक्ति पहला स्तंभ। अब आता है दूसरा अवयव कौन सा है? पहली पंक्ति है और दूसरा स्तंभ है, तो ये हमारा पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ। और अब यहाँ पर ये तीन नंबर, तो पहली पंक्ति और ये तीसरा स्तंभ हो जाएगा, तो पहली पंक्ति पहली पंक्ति तीसरा स्तंभ, और जो उस जो अवयव है, जो संख्या है, उसको हम दर्शा रहे हैं ए से। और अब यहाँ पर आता है ये हमारा दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, तो इसे दर्शा देंगे दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ। अब ये हमारा दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो पंक्ति तो हमारी दूसरी चलती जाएगी इस प्रकार, यहाँ पर दूसरी पंक्ति, अब यहाँ पर तीसरी पंक्ति, यहाँ पर भी तीसरी, यहाँ पर भी तीसरी, लेकिन यहाँ पर स्तंभ कौन सा है, दूसरा, यहाँ पर तीसरा स्तंभ, यहाँ पर पहला स्तंभ, यहाँ पर दूसरा स्तंभ, यहाँ पर तीसरा स्तंभ। तो इस प्रकार जो अवयव के अवयव होते हैं या जिन्हें हम बोलते हैं प्रविष्टियाँ, उनको इस प्रकार दर्शाया जाता है। और यहाँ पर अब मान लेते हैं कि इसके अंदर एम पंक्तियाँ हैं और एन स्तंभ है, तो जब एम पंक्तियाँ हैं और एन स्तंभ है तब यहाँ पर ये चलता जाएगा। यहाँ पर जो हमारी पंक्ति है वो तो एक ही रहेगी क्योंकि पहली पंक्ति है, लेकिन यहाँ पर स्तंभ कौन सा हो जाएगा अंत में, तो अंत में स्तंभ हो जाएगा हमारा एनवा, क्योंकि हमने एन स्तंभ मान रखे हैं। तो इस प्रकार जो इसका अंतिम स्तंभ हो गया वो होगा, अंतिम पद हो गया वो हो गया ए वन एन, यानी पहली पंक्ति एनवा स्तंभ। इसी प्रकार ये हो जाएगा पहली पंक्ति, सॉरी दूसरी पंक्ति एनवा स्तंभ। इसी प्रकार ये हो जाएगा तीसरी पंक्ति एनवा स्तंभ। अब यहाँ पर ये तो होगी बात स्तंभों की। अब बात करते हैं हम पंक्तियों की। तो हमने टोटल पंक्तियां मान रखी है एम, तो यहाँ पर ये पहले पंक्ति, दूसरी पंक्ति, तीसरी पंक्ति, तो इस प्रकार चलता जाएगा। और यहाँ पर आ जाएगा हमारा एमओवी पंक्ति, एमओवी पंक्ति और पहला स्तंभ। इसी प्रकार एमओवी पंक्ति दूसरा स्तंभ, इसी प्रकार एमओवी पंक्ति तीसरा स्तंभ, इसी प्रकार एमओवी पंक्ति चौथा स्तंभ। तो इस प्रकार दर्शाया जाता है एक आव्यूह को। तो ये था एक आव्यूह को दर्शाने का तरीका। और यहाँ पर लिखेंगे m इंटू एन, इसका मतलब है कि इसकी कोटि है m इंटू एन, यानी जो इसके अंदर टोटल पंक्तियों की संख्या है वो तो है m और जो टोटल स्तंभ है वो है हमारा n। तो इस प्रकार ये होता है एक आव्यूह को दर्शाने का तरीका। और जो m इंटू एन है वो हमारा m इंटू एन हमारा कोटि, तो m इंटू एन हो गई हमारी आव्यूह की कोटि। तो इस प्रकार कोटि होती है पंक्तियों व स्तंभों की का गुणा ही कोटि होती है। और आव्यूह होता है एक अवयवों या संख्याओं का एक आयताकार क्रम विन्यास आव्यूह कहलाता है। और आव्यूह को हमेशा कैपिटल वर्ण, अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षर यानी कैपिटल लेटर से दर्शाया जाता है। और ये होता है आव्यूह का दर्शाने का तरीका। और जो अंदर जो अक्षर होते हैं, जो संख्याएं होती हैं, उन्हें बोलते हैं आव्यूह के आव्यूह या आव्यूह की प्रविष्टियां। अब आता हमारा टॉपिक आव्यूह के प्रकार। तो आव्यूह के कई प्रकार होते हैं, जैसे पंक्ति आव्यूह, स्तंभ आव्यूह है, विकीर्ण आव्यूह है, वर्ग आव्यूह है, इकाई आव्यूह है। तो इस प्रकार आव्यूह के कई प्रकार होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आता है हमारा पंक्ति आव्यूह है या वर्ग आव्यूह ले लेते हैं, या जिसे बोल सॉरी पहले लेते हैं हम स्तंभ आव्यूह है। स्तंभ आव्यूह है।
तो स्तंभ आव्यूह क्या होता है? स्तंभ का मतलब होता है कि जो खड़ी संख्याएं होती है उन्हें बोलते हैं स्तंभ। तो स्तंभ आव्यूह का मतलब होता है कि एक ऐसा आव्यूह जिसके अंदर केवल और केवल एक स्तंभ हो, केवल और केवल एक स्तंभ हो, पंक्तियां कितनी भी हो सकती है, स्तंभ एक होना चाहिए, तो उसे बोलते हैं स्तंभ आव्यूह है। तो स्तंभ आव्यूह की परिभाषा क्या होगी कि वह आव्यूह है, वह आव्यूह है जिसमें केवल, जिसमें केवल एक स्तंभ हो। तो वह आव्यूह जिसके अंदर केवल एक स्तंभ हो तो उसे दर्शाते हैं स्तंभ आव्यूह से। पंक्तियां कितनी भी हो सकती है। तो मान लेते हैं कि एक आव्यूह है ए, तो इसे बनाना है हमें स्तंभ आव्यूह, तो कब हो स्तंभ, ये स्तंभ आव्यूह कब हो जाएगा? जिसके अंदर स्तंभ का मान केवल और केवल एक होगा, यानी जो हमारा संख्याएं है वो खड़ी रूप में एक ही होनी चाहिए। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर छः है, यहाँ पर नौ है, यहाँ पर मान लेते हैं पंद्रह है। तो ये हमारे एक आव्यूह है, इसके अंदर पंक्तियाँ कितनी है? एक, दो, तीन, स्तंभ कितना है? एक। तो यहाँ पर ये हमारा एक स्तंभ आव्यूह है क्योंकि इसके अंदर स्तंभ का मान केवल और केवल एक है। तो यहाँ पर एक स्तंभ है और पंक्तियाँ इसके अंदर तीन। तो यहाँ पर हम पंक्तियों को मानते हैं सामान्यतः एम से और स्तंभ को मानते हैं एन से। तो यहाँ पर जो एम का मान है जिसे बोलते हैं हम पंक्तियाँ, तो पंक्तियों, तो पंक्तियाँ का मान है यहाँ पर तीन, एक, दो, तीन, और एन यानी स्तंभ, स्तंभ का मान है यहाँ पर एक। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा एक आव्यूह है। तो इसकी कोटि लिखेंगे तो कोटि होती है हमारी एम इंटू एन, तो इसकी कोटि हो जाएगी एम इंटू एक। एम इंटू एक क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो मैंने मानी है तीन पंक्तियाँ, इसके अंदर पंक्तियाँ कितनी भी हो सकती है, लेकिन स्तंभ केवल और केवल एक स्तंभ होगा। तो जो स्तंभ आव्यूह होता है उसकी कोटि पूछी जाए तो कोटि होती है इसकी एम इंटू वन, क्योंकि स्तंभ का मान एक रहेगा, पंक्ति कितनी भी हो सकती है। तो स्तंभ आव्यूह की कोटि होती है एम इंटू एक, ये होती है स्तंभ आव्यूह की कोटि। और स्तंभ आव्यूह की परिभाषा कि वह आव्यूह जिसमें केवल और केवल एक स्तंभ हो। अब आता है पंक्ति आव्यूह है। तो स्तंभ आव्यूह की तरह ही पंक्ति आव्यूह उसे कहते हैं जिसके अंदर केवल और केवल एक पंक्ति हो। स्तंभ कितने भी हो सकते हैं लेकिन पंक्ति केवल और केवल एक होनी चाहिए। तो यहाँ पर स्तंभ आव्यूह, पंक्ति आव्यूह क्या होता है कि वह आव्यूह है, वह आव्यूह है जिसमें केवल, जिसमें केवल एक पंक्ति हो, केवल एक पंक्ति हो। तो जिस आव्यूह में केवल एक पंक्ति हो तो उसे बोलते हैं पंक्ति आव्यूह, लेकिन स्तंभ कितने भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि एक आव्यूह है ए, ये हमारा पंक्ति आव्यूह दर्शाना है, तो इसे, इसे दर्शाना है पंक्ति आव्यूह। तो पंक्ति आव्यूह क्या होता है? जिसके अंदर केवल एक पंक्ति हो। तो मान लेते हैं आव्यूह है इसके अंदर दो, दो, यहाँ पर मान लेते हैं पाँच, यहाँ पर मान लेते हैं पंद्रह, यहाँ पर मान लेते हैं अठारह। तो इस प्रकार ये हो गया हमारा एक आव्यूह है। तो इसके अंदर पंक्तियाँ यानी एम का मान कितना है, एम का मान है एक, और स्तंभ यानी एन, एन का मान है यहाँ पर एक दो तीन चार, क्योंकि स्तंभ यहाँ पर है चार, तो एम एन का मान है चार। तो यहाँ पर इसकी कोटि लिखेंगे तो यहाँ पर इसकी कोटि तो हो जाएगी एक इंटू चार, एक इंटू चार, लेकिन इसकी कोटि तो हो जाएगी एक इंटू चार क्योंकि पंक्ति है एक और स्तंभ है चार। लेकिन जो हमारा पंक्ति आव्यूह होता है इसकी कोटि होती है एक इंटू एन, क्योंकि पंक्ति की संख्या तो हमेशा एक ही होगी, लेकिन स्तंभ कितने भी हो सकते हैं। तो इसकी जो कोटि लिखी जाएगी पंक्ति आव्यूह की, वो कोटि होती है हमारी एक इंटू एन, ये होती है इसकी कोटि, क्योंकि इसके अंदर स्तंभ कितने भी हो सकते हैं लेकिन पंक्ति केवल और केवल एक होगी। और ये होता है हमारा एक प्रकार से पंक्ति आव्यूह का उदाहरण, और ये होती है पंक्ति आव्यूह की परिभाषा। अब आता है तीन नंबर वर्ग आव्यूह है। तो वर्ग आव्यूह वो आव्यूह होता है जिसके अंदर पंक्तियों व स्तंभों की संख्या बराबर हो, यानी एक प्रकार से कह सकते हैं कि उससे एक वर्ग का निर्माण होता है। वर्ग वर्ग में विशेष बात क्या होती है कि इसके उसके अंदर चारों लंबाई, जो वर्ग की चारों भुजाएं होती है उनकी लंबाई समान होती है। तो इसी प्रकार जो वर्ग आव्यूह है उसमें पहचान होती है कि इसकी जो पंक्तियां हैं और स्तंभ है दोनों की संख्या बराबर होनी चाहिए। अगर दो पंक्ति है तो दो भी स्तंभ होने चाहिए। तो वर्ग आव्यूह होता है हमारा कि वह आव्यूह है, वह आव्यूह है जिसमें जिसमें पंक्तियों व स्तंभों की संख्या समान हो, पंक्तियों व स्तंभों की संख्या की संख्या समान हो, समान यानी बराबर हो। अगर इसके अंदर एम पंक्तियां हैं तो एन तो एम ही स्तंभ होने चाहिए। तो मान लेते हैं कि एक आव्यूह है ए और इसे हम हमें दर्शाना है वर्ग आव्यूह है। तो वर्ग आव्यूह में क्या होता है कि इसके पंक्तियों और स्तंभों की संख्या बराबर होनी चाहिए। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर पाँच, यहाँ पर सात, यहाँ पर नौ, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे पंद्रह। तो अगर इसके अंदर दो पंक्ति है तो दो ही स्तंभ होने चाहिए। तो ये हमारा एक वर्ग आव्यूह है। और वर्ग आव्यूह में खास बात क्या होती है कि अगर पंक्तियाँ अगर पंक्तियाँ हैं यहाँ पर एम तो स्तंभ भी क्या होने चाहिए, एम ही होनी चाहिए। तो ये होती है खास बात, यानी हम कह सकते हैं कि वर्ग आव्यूह की जो कोटि होती है वर्ग आव्यूह की कोटि वो होती है हमारी एम इंटू एम, यानी जितनी पंक्तियां उतने स्तंभ। तो इसका वर्ग आव्यूह की कोटि होती है एम इंटू एन और इसकी कोटि है दो इंटू दो, क्योंकि इसके अंदर दो पंक्तियां हैं और दो स्तंभ है। तो इस प्रकार ये था हमारा वर्ग आव्यूह। अब चार नंबर आता है हमारा विकर्ण आव्यूह है। तो विकर्ण आव्यूह क्या होता है कि एक वर्ग आव्यूह है। विकर्ण आव्यूह के लिए पहली शर्त होनी चाहिए कि वह वर्ग आव्यूह होना चाहिए। कि एक वर्ग आव्यूह है विकर्ण आव्यूह कहलाता है यदि उसमें विकर्ण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। तो एक वर्ग आव्यूह है विकर्ण आव्यूह कहलाएगा यदि विकर्ण को छोड़कर सभी अवयव शून्य हो, तो वो होता हमारा एक विकर्ण आव्यूह है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो लिखते हैं इसकी परिभाषा कि एक वर्ग आव्यूह है, एक वर्ग आव्यूह है विकीर्ण आव्यूह है, आव्यूह है होता है, होता है यदि, यदि उसमें विकर्ण के अलावा, के अलावा सभी अवयव शून्य हो। एक वर्ग आव्यूह है विकर्ण आव्यूह होता है यदि उसमें विकर्ण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। तो मान लेते हैं कि एक अवयव हमारे पास ए, तो विकर्ण अवयव होने के लिए पहली शर्त तो है कि वह वर्ग अवयव होने चाहिए। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि एक अवयव है, मान लेते हैं अवयव है यहाँ पर दो पाँच, यहाँ पर मान लेते हैं सात, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे दस मान लेते हैं। तो इस प्रकार ये बन गया हमारा एक वर्ग आव्यूह है। वर्ग आव्यूह है जिसके अंदर पंक्तियों और स्तंभों की संख्या बराबर हो। तो इसका थोड़ा और बड़ा बनाते हैं। तो यहाँ पर मान लेते हैं सात, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे पच्चीस मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे ग्यारह, यहाँ पर मान लेते हैं सत्रह, यहाँ पर पंद्रह। तो इस प्रकार इसके अंदर तीन ही पंक्तियां हैं और तीन ही स्तंभ है। तो इस प्रकार ये हो गया हमारे एक वर्ग आव्यूह है। अब ये तो हो गया हमारा वर्ग आव्यूह है, लेकिन विकर्ण आव्यूह के लिए शर्त क्या है कि एक वर्ग आव्यूह विकीर्ण आव्यूह होता है यदि उसमें विकिरण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। तो यहाँ पर विकिरण कौन सा होता है हमारा, ये वाला, ये वाला या फिर ये वाला, हम कोई वाल, कोई, कोई सा भी ले सकते हैं। तो जैसे मान लेते हैं हम ये ले लेते हैं, ये विकिरण। तो जो इस किनारे वा, इस किनारे से इस किनारे को मिलाने वाला होता है उसे बोलते हैं विकिरण। तो और विकिरण हमेशा एक वर्ग अवयव, अवयव में ही बनता है, इसलिए इसमें दिया गया है कि एक वर्ग अवयव विकिरण अवयव होता है। अर्थात विकिरण अवयव के होने के लिए सबसे पहले शर्त होती है कि वह वर्ग अवयव होना चाहिए। अब विकिरण अवयव की शर्त होती है कि, कि एक वर्ग, वर्ग अवयव है विकिरण अवयव होता है यदि उसमें विकिरण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। कि विकिरण के अलावा जो अपने जो अलग सभी अवयव है वो सभी शून्य होने चाहिए। जैसे ये भी होना चाहिए शून्य, ये भी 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 शून्य। तो अब ये हमारा है, ये एक विकिरण, सॉरी एक विकीर्ण आव्यूह है, क्योंकि ये एक वर्ग अवयव भी है और साथ में विकीर्ण के अलावा, अलावा सभी अवयव इसमें शून्य भी है। तो ये बन गया हमारा एक विकीर्ण आव्यूह है। तो इस प्रकार ये होता हमारा एक विकीर्ण आव्यूह। अब बात करते हैं विकीर्ण आव्यूह की कोटि की। तो कोटि होती है हमारी, को, तो कोटि होती है हमारी एम इंटू एम, ये होती है इसकी कोटि, अर्थात जितनी पंक्तियां उतने स्तंभ होने चाहिए। क्यों? क्योंकि विकीर्ण आव्यूह क्या होता है, एक वर्ग आव्यूह होता है, और वर्ग आव्यूह की कोटि क्या होती है, एम इंटू एम, यानी जितनी पंक्तियां उतने ही स्तंभ। अब आता है पांच नंबर, और पांच नंबर है हमारा अदिश आव्यूह है। तो अदिश आव्यूह क्या होता है कि एक अदिश आव्यूह होता है तो एक विकीर्ण आव्यूह ही है कि जिसके अंदर विकीर्ण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। तो अदिश होता है हमारा कि एक, कि एक ऐसा विकीर्ण आव्यूह है जिसमें विकीर्ण के सभी अवयव एक जैसे हो, अर्थात इसमें एक नई कंडीशन लागू हो जाती है कि जो विकीर्ण के सभी अवयव है वो समान होने चाहिए। अगर एक है तो एक होना चाहिए, अगर दो है तो दो होने चाहिए। तो लिखेंगे कि ऐसा विकीर्ण आव्यूह है, ऐसा विकीर्ण आव्यूह है जिसमें विकीर्ण के अलावा के अलावा सभी अवयव, सॉरी जिसमें विकीर्ण के सभी अवयव समान हो। तो एक ऐसा विकीर्ण आव्यूह जिसमें विकीर्ण के सभी अवयव समान हो उसे कहते हैं अदिश आव्यूह है। तो मान लेते हैं एक आव्यूह ए, तो विकीर्ण आव्यूह कौन सा होता है जिसके अंदर विकीर्ण के अलावा सभी अवयव शून्य हो। तो मान लेते हैं यहाँ पर पाँच, यहाँ पर शून्य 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 छः शून्य शून्य शून्य, यहाँ पर मान लेते हैं दस। तो ये तो बन गया हमारा एक विकीर्ण आव्यूह। अब शर्त क्या होती है अदिश आव्यूह के लिए? शर्त क्या होती है कि विकीर्ण के सभी अवयव समान होने चाहिए। अगर मान लेते हैं ये पाँच है तो यहाँ पर मान लेते हैं कि पाँच ले रखा है तो यहाँ पर सभी अवयव पाँच होने चाहिए। अब यहाँ पर ये विकीर्ण के सभी अवयव समान है तो हम कह सकते हैं कि यह एक अदिश आव्यूह है। तो पहले तो शर्त यह है कि ये एक विकीर्ण आव्यूह होना चाहिए, दूसरी है कि विकीर्ण के सभी अवयव एक जैसे होने चाहिए। और इसकी कोटि, तो कोटि भी इसकी होगी एम इंटू एम, यानी जितनी पंक्तियां उतने ही स्तंभ। अब आता है तत्समक आव्यूह या इकाई आव्यूह। तो तत्समक आव्यूह है या इकाई आव्यूह है क्या होता है कि एक ऐसा आव्यूह है जिसमें विकीर्ण के सभी अवयव एक हो यानी इकाई हो और बाकी सभी अवयव शून्य हो, यानी तत्समक आव्यूह होता तो हमारा एक प्रकार से विकिरण आव्यूह है, अर्थात इसमें विकिरण के अलावा सभी अवयव शून्य होते हैं, लेकिन एक अन्य शर्त लागू होती है, वो होती है कि जो विकिरण के अवयव है वो केवल और केवल एक होना चाहिए, यानी वो इकाई यानी एक होना चाहिए, विकिरण का जो अवयव है वो एक होना चाहिए। तो ये होता हमारा तत्समक अवयव या इकाई अवयव है। तो लिखेंगे एक ऐसा विकिरण अवयव है, विकिरण अवयव है जिसमें विकिरण के सभी अवयव अवयव इकाई यानी एक हो। तो मान लेते हैं कि एक अवयव है हमारे पास ए और वह एक विकिरण अवयव यानी विकिरण के अलावा सभी अवयव शून्य है। तो मान लेते हैं पाँच शून्य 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 शून्य, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे दस शून्य शून्य शून्य, यहाँ पर मान लेते हैं जैसे दो। तो ये तो हो गया हमारे एक विकिरण अवयव है। लेकिन इकाई अवयव तत्समक अवयव के लिए शर्त क्या होती है कि इसके जो विकिरण के सभी अवयव वो इकाई होने चाहिए यानी एक होने चाहिए। तो यहाँ पर ये भी होना चाहिए एक, ये भी एक और ये भी एक। तो अब बन गया हमारा ये एक इकाई अवयव है यानी तत्समक अवयव है। और इसकी कोटि, तो कोटि भी होती है हमारी एम इंटू एम, यानी जितनी पंक्तियां उतने ही स्तंभ। तो ये होती है इसकी कोटि। एम को मान सामान्यतः मानते हैं पंक्ति और एन को मानते हैं स्तंभ। तो यहाँ पर जितनी पंक्तियाँ उतने ही स्तंभ होने चाहिए, यानी जो पंक्तियाँ अगर तीन है तो स्तंभ भी तीन होने चाहिए, अगर पंक्तियाँ दस है तो स्तंभ भी दस होने चाहिए। तो ये तो हो गया हमारा तत्समक अवयव या इकाई अवयव है। अब आता है अवयव है का लास्ट टाइप और वो हमारा शून्य अवयव है। तो शून्य अवयव से नाम से ही पता चलता है कि एक ऐसा अवयव है जिसके सभी अवयव शून्य हो, तो उसे बोलते हैं शून्य अवयव है। तो लिखेंगे एक ऐसा अवयव है जिसके सभी अवयव शून्य हो। तो मान लेते हैं कि एक ए अवयव है, इसको बनाना है हमें शून्य अवयव, तो अगर इसके सभी अवयव शून्य हो जाएंगे तो ये बन जाएगा हमारा एक शून्य अवयव है। तो ये बन गया हमारा एक शून्य अवयव है। और शून्य अवयव को हम रिक्त अवयव ही बोलते हैं, रिक्त अवयव है, रिक्त अवयव है भी बोलते हैं इसको।
और शून्य आव्यूह के लिए यह कोई शर्त लागू नहीं है कि इसके इसमें जितनी पंक्तियाँ उतने स्तंभ होने चाहिए, कितनी भी पंक्तियाँ हो सकती है, कितने भी स्तंभ हो सकते हैं। तो इसकी कोटि होगी, वो कोटि होगी हमारी एम इंटू एन, यानी एम पंक्तियाँ और एन स्तंभ। और वैसे इसी परि, इसकी परिभाषा होती है कि जिसके सभी अवयव शून्य हो उसे बोलते हैं, उस अवयव को बोलते हैं शून्य अवयव है। और शून्य अवयव को हम कैपिटल ओ द्वारा निरूपित करते हैं इस प्रकार। तो शून्य अवयव को इस इस प्रकार से निरूपित करते हैं। तो इस प्रकार ये थे हमारे टॉपिक अवयव, अवयव की परिभाषा, अवयव की कोटि व अवयव के प्रकार।